दुनिया की तरह देश भर में धूमधाम से ईसा मसीह के जन्मदिन का त्योहार क्रिसमस मनाया जा रहा है। इस मौके पर प्रधानमंत्री ने भी ईसाई समुदाय के लोगों को संबोधित किया और उन्हें बधाई दी।
सबसे पहले मैं आप सभी को और दुनिया भर के लोगों को और विशेषकर क्रिश्चियन कम्युनिटी को आज की इस महत्वपूर्ण पर्व पर अनेक अनेक शुभकामनाएं दूंगा। Merry Christmas. ये मेरे लिए बहुत सुखद है कि स्पेशल और सेक्रेड अवसर पर आप सब मेरे निवास स्थान पर आए हैं। जब इंडियन माइनॉरिटी फाउंडेशन ने ये प्रस्ताव रखा था कि हम सब मिलकर क्रिसमस मनाए, मैंने कहा क्यों ना मेरे यहाँ मनाए, और उसी में से ये कार्यक्रम बन गया। तो मेरे लिए बहुत खुशी का अवसर है। अनिल जी ने मुझे बहुत मदद की, मैं उनका विशेष रूप से आभारी हूँ। इस पहल के लिए मैं माइनॉरिटी फाउंडेशन का भी बहुत आभारी हूँ। क्रिश्चियन कम्युनिटी के साथ तो मेरा संबंध कोई नया नहीं है, बहुत पुराना, बड़ा आत्मीय नाता रहा है और बड़े वार्म रिलेशंस रहे हैं। गुजरात का सी एम रहने के दौरान मैं ईसाई समुदाय और उनके लीडर्स के साथ अक्सर मेरा मिलना जुलना रहता था और मैं मणिनगर जहाँ से चुनाव लड़ता था वहाँ बहुत बड़ी मात्रा में आबादी भी है और इसके कारण मेरा स्वाभाविक नाता रहता था। कुछ ही वर्ष पहले मुझे the Holi pope से मिलने का भी सौभाग्य मिला था। वो वाकई मेरे लिए बहुत ही यादगार पल था।
इस मौके पर आपको ये भी बता देते हैं कि भारत में ईसाई समुदाय कब आया, भारत में पहला चर्च कब बना। कई लोगों को लगता होगा कि अंग्रेजों के साथ ही हमारे देश में ईसाई धर्म भी आया होगा, लेकिन ये गलत है। अंग्रेजों के आने से सदियों पहले भारत में ईसाई भी आ चुके थे और चर्च भी बन चुका था। देश में सबसे पुराना चर्च सेंट थॉमस चर्च है। यह चर्च केरल के कोच्चि में है। सेंट थॉमस भारत का सबसे पहला चर्च है। यह चर्च केरल के पलायूर जिले में है। यह सेंट थॉमस द्वारा स्थापित सात चर्चों में से एक है। इस चर्च में सेंट थॉमस की अस्थियां भी रखी हुई हैं, जिन्हें इटली के ओर्टोना से लाया गया था। भारत में ईसाई धर्म की शुरुआत भी सेंट थॉमस ने ही की थी। सेंट थॉमस चर्च को मारोतोमा पोंटिफिकल श्राइन भी कहा जाता है। यह चर्च पेरियार नदी के तट पर स्थित है।
मान्यता है कि भारत में ईसाई धर्म की शुरुआत सबसे पहले केरल के तटीय नगर क्रांगानूर से हुई थी। सेंट थॉमस ईसा मसीह के बारह प्रमुख शिष्यों में से एक थे। उन्होंने ही इस चर्च को बावन एडी में बनवाया था। भारत आने के बाद सेंट थॉमस ने सात चर्च बनवाए थे, जिसमें सेंट थॉमस चर्च भी शामिल है। सेंट थॉमस के दाहिने हाथ की अस्थि को इटली के ऑर्तेना से लाकर यहां रखा गया है। यह स्थल दुनिया भर के ईसाई लोगों का एक प्रमुख धार्मिक केंद्र है। इस चर्च से कोची इंटरनेशनल एयरपोर्ट की दूरी करीब तीस किलोमीटर है। यह भारत का सबसे पुराना यूरोपीय चर्च है। इस चर्च में यात्री वास्को डिगामा के शरीर को दफनाया गया था। पुर्तगाली खोजकर्ता और यात्री वास्को डिगामा की पंद्रह सौ चौबीस में कोच्चि में मौत हो गई थी। जब वास्को डिगामा की मृत्यु हुई उस वक्त वह अपने तीसरे भारत दौरे पर था। उसके शरीर को मूल रूप से सेंट फ्रांसिस चर्च में रखा गया था। फिर चौदह साल बाद इस चर्च से वास्को डिगामा की अस्थियों को लिस्बन ले जाया गया। अब वो अस्थियां जोरानिमीस मठ में हैं। यह चर्च भी पंद्रह सौ तीन ईस्वी में बनाया गया था। आप सभी को हमारी तरफ से क्रिसमस की ढेर सारी शुभकामनाएं। देश दुनिया की सारी खबरों के लिए आप बने रहें Times Now Navbharat digital के साथ। शुक्रिया।